करते हैं एडी जो कारवई कर रही है राजे किंदर सरकार के कहने पर हम उसके किलाफ है सबत जो बापिस ले लेंगे तो ठीक है नहीं तो हमें उगर अंदोलन करेंगे अज हनुमानगर कलेक्टर प्रिसर के बाहर कांग्रिस कारेकरताओं दुआरा प्रदान मंतरी मोधी का पुतला फूंका गया कांग्रेस कारेकरतों का कहना है कि जिस तरह से एडी के दवाब में लाकर कांग्रेस अद्यक्स श्री राहूल गांदी को प्रेशान किया जा रहा है यह ना जाय जाए वह ऐसा बदानिक तरीका है जिसके वज़े से कांग्रेस कारेकरतों में रोज देखा गया कांग्रेस कारे करता का कहना है कि जिस तरह से पियों में ओफिस के दुवारा निर्देश दिये जाते हैं एडी उस तरह की कारवई करता है एडी के दवाब बना कर रास्ट्रिया देख स्री रहूल गांदी को परिशान किया जा रहा है और देश के अंदर से विपक्स को खतम करने की एक साजि देती और इस तरह की कारवई पर जल्द से जल्द रोक लगनी चाहिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें अब आपकी बात कराता हूं वधी चापे बंद करो रहा हूं इटी का चूदा दबाब बनाना बंद करो चूते हरोप लगाने बंद करो करोब अदेरे को चूते हरो चूते हरे देखरण का चूते हर नहीं कि便 को चूते हरो नेयमस साथ जल रह जाएखां रासे नाइड़ आपनियो आरे लिदे, हुझा कर दोने हरा वपना है कर दो कर दूीं लासे इंहॡ़ अरे सा लिदी कर दिह c También आगट इंहल। ! टनाषी रगा लासे वस्ते एंहा देया के अंदर सरकार में जो पर्दानमंत्री जी ने इड़ी से नजायद जो है हमारे राष्टी एजेक्स राउल जी के खिलाफ में जान बूज करके करवाई कर रहे हैं वो और दबाब के अνदर जो है दो दिन से वो करेलय के अंदर उन्होंने बलाए है और कुछ भी मामला नहीं है तो इसके विरोध के अंदर जो बाजबा सरकार की जो निती है उसका बारी विरोध किया रहा है और इस विरोध के चलते वे मोती जी साभ हो जाएंगे क्योंकि इस तरह से दमनकारी निती जो यूपी में इनोंने कर रखा है यूपी के अंदर जो जिस तरह से लोगों को मारा जा रहा है कमरों के अंदर बंद करकर के केस करकिये जा रहे हैं और बड़ी बड़ी बिल्डिंग हैं जो जान बूज करके तोड़ी जा रही है जो बिल्डिंग है किसी के और से नाम से है एरे उसको बता दिया भी ये फलाँ आदमी उस उकुरबाद में शामिल सारून की जो बिल्डिंगें तोड़ दी है इस परकार से जो ये अपने अधी इन जो है एजेंसियां उन्सके विरोध के अंदर हमने आज जो है ये पुतला देन किया है ताकि ये थोड़ा सा इनके अकल आए और ये परजात अंतर जो है वो बाल रहे इसके दैया राम जाखर पूरु परदान पंचाई सिमिती अनमान गड़ अज दा प्रोग्राम जी प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अंदर देशा उन्सार जो राहुल गंदी जी को एड़ी वाले परिशान कर रहे हैं बिना वजा परिशान कर रहे हैं उसके वरोध के अंतर जेला कलेक्टर पर हर जेले के अंदर पूरे रास्तान में आज वरोध प्रदेशन किया गया है और हम इस बीजेपी सरकार से मांग करते हैं कि आप बिना वज़े किसी को परिशान मत करो जो बीजेपी के अंदर चला जाता है उसको ये इनकी सी बी आई या सी आई डी कोई कुछ नहीं कहती लेकि कोई चिटाला जी को बेल मिल गी तो क्या इतने जल्दी उनके जो उन पर ये केस थे क्या वो खत्म हो गए तो ये सिर्फ सोची समझी चाल के तहत वरोधी पार्टियों को ये नीचा दखाने के लिए उनको बदनाम करने के लिए यो ये इडी का प्रियों कर रही है इसके ख हमने मोदी जी का पूतला फुका है उन्होंने एक तना साही अपना रखी है आज उत्तर प्रदेश में देखो एक बच्ची को टार्गेट करके उसके पिता का मकान तोड़ दिया इन्होंने बहुत गल्त किया इन्होंने ये इन्होंने देश में धरम के नाम पर गंद गोल दिया है और देश को दरम के नाम पर बाट दिया है और जो आने वाले टाइम में इनके ब्यानक रतीजें होंगी देश को ये रोजगार की तरुप तो ले जाए नहीं रहे अगर कोई बात आती है तो देश को दरम के नाम पर बाट देती है के दर की जो बाज़पा सरकार है वो बहुत गल्थ तरीके से मानिय राउल गांदी जी को जो ED का दबाव बना के उनको प्रसान किया जा रहा है वो आज से 2015 का जो मुगदम है वो जूटा मुगदम है और CBI से जूटा दबाव बना करके उनको बार बार परिशान किया जा रहा है इस संद्रब में हमने आज जिला और मानगड में अपने पियम मोदी का पुदला फूंका है और आगे भी कॉंग्रेस जन इस इंगिस का दब के विरोध करेंगे के अंदर सरकार के अंदर जो आज पूरे देश में माहल बनाया जा रहा है एक दबाव की राजनिती के तोर पे इससे मनमर्जी से एडी और अपनी एजन्सियां के द्वारा सरकार किसी भी पुपारी और बरग को दबा के और पूरे इंडिया के अंदर देशत का माहल बनाया जा रहा है कांग्रेस आज सारे देश के अंदर हिंदुस्तान के अंदर सभी कांग्रेस कारे करता बड़े बारी रोश में हैं हम आज रोश प्रकट करते हैं एडी जो करवई कर रही है राजे किंदर सरकार के कहने पर हम उसके किलाफ हैं सभी कांग्रेस कारे करता एक लाम बंद है और न्याय संगत बात हो और किसी द्वेश भावना से कोई भी सरकारी जंसी का उपयोग के दर सरकार ना करे। मोड़ी तेरी गुंदागर्दी नहीं चलेगी नहीं चलेगी।